नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। अगर आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है तो आज हम आपको ऐसी 20 सरकारी योजनाओं के बारे में बताने वाले हैं जिसका फायदा आप इस जन आधार कार्ड से ले सकते हैं। और इस जन आधार कार्ड से आपको बहुत सारी सरकारी योजनाओं का भी फायदा मिलता है। हम आज आपको ऐसी 20 सरकारी योजनाओं के बारे में बता रहे हैं जिनका फायदा सीधा आम आदमी ले सकता है इस जन आधार कार्ड से। साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि इन 20 सरकारी योजनाओं में फायदा लेने के लिए आप फॉर्म कहां पर कैसे भरवा सकते हैं और इन सरकारी योजनाओं में फायदा लेने के लिए आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। तो साथियों, अगर आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है, अगर आप ये 20 सरकारी योजनाओं का फायदा लेना चाहते हैं तो आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं कि जन आधार कार्ड से किस तरह से 20 सरकारी योजना का फायदा ले सकते हैं।
साथियों, जन आधार कार्ड एक राजस्थान सरकार के द्वारा जारी की गई डिजिटल परिवार की आईडी है। इस जन आधार कार्ड से ही आपको सरकार के द्वारा दी जाने वाले हर आर्थिक सहायता मिलती है। इस जन आधार कार्ड से ही सभी सरकारी योजनाओं का फायदा मिलता है। साथियों, अगर आपको नई नई सरकारी योजनाओं के बारे में जानना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस बेल आइकन को दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करें ताकि आपको सरकारी योजना का फायदा सबसे पहले मिले। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर सपोर्ट करें, अपने साथियों के साथ भी शेयर करें, साथ ही में कमेंट कर बताएं कि आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है। तो आइए साथियों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आपको बताते हैं जन आधार कार्ड से मिलने वाली 20 सरकारी योजनाओं का फायदा आप कैसे ले सकते हैं। सबसे पहले हम एक नंबर पर बात करने वाले हैं पेंशन योजना के बारे में। पेंशन योजना में तीन प्रकार की पेंशन है, विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन और वृद्धावस्था पेंशन योजना। इन तीनों ही पेंशन योजनाओं का फायदा केवल और केवल जन आधार कार्ड से ही मिलता है। अगर आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है, अगर आप पेंशन योजना में पात्रता रखते हैं तो आप पेंशन ले सकते हैं। साथ ही अगर आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है, अगर जन आधार राशन कार्ड के साथ में सीडिंग है तो अब आपको राशन कार्ड की भी जरूरत नहीं रहेगी। यानी कि अब आपको जो खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत राशन मिलेगा वो जन आधार कार्ड से ही मिलेगा और आपका जन आधार कार्ड राशन कार्ड की जगह काम करेगा। साथ ही जो राशन कार्ड है वो महिला मुखिया के नाम से है और जन आधार कार्ड है वो भी महिला मुखिया के नाम से है, तो राशन कार्ड की जगह अब जन आधार कार्ड काम करेगा। अगर आप राशन लेने जाते हैं तो उस टाइम में अगर आप जन आधार कार्ड भी लेकर जाते हैं तो भी आपको राशन दिया जाएगा। साथियों, अगर आपका जन आधार कार्ड बना हुआ है तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। आपके जन आधार कार्ड से बहुत सारी सरकारी योजनाओं में फायदा मिलता है, लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि फॉर्म कहां पर भरा जाता है, कैसे भरा जाता है। और सबसे पहले हम बात करने वाले हैं वृद्धावस्था पेंशन योजना के बारे में। अगर आपके जन आधार कार्ड में ऐसी महिला है जिसकी उम्र पचपन वर्ष या पचपन वर्ष से अधिक है तो उन्हें वृद्धावस्था पेंशन योजना में फायदा मिल सकता है। हर महीने सात सौ पचास रुपये मिल सकते हैं। वहीं अगर पुरुष है, उसकी उम्र अगर अट्ठावन वर्ष है या फिर अट्ठावन वर्ष से ज़्यादा है तो उसके लिए भी आप ऑनलाइन आवेदन पेंशन के लिए करवा सकते हैं और सात सौ पचास रुपये हर माह पेंशन मिलती है। साथ ही वृद्धावस्था पेंशन योजना में ऑनलाइन आवेदन करते समय केवल आपको एक ही दस्तावेज की जरूरत होती है, जन आधार कार्ड के। साथ ही आपके जन आधार कार्ड में जिस व्यक्ति के लिए आप पेंशन का फॉर्म भर रहे हैं उसके विवरण में बैंक अकाउंट डिटेल भी जुड़ी हुई होनी चाहिए। दो नंबर पेंशन योजना है विधवा पेंशन योजना। ये केवल महिलाओं को दी जाती है और विधवा महिलाओं को ही दी जाती है।
और इस पेंशन योजना का समाज के केवल विधवा महिलाओं को ही फायदा मिलता है। अगर विधवा महिला इस पेंशन योजना में फायदा लेना चाहते हैं तो पति का मृत्यु प्रमाण पत्र और जन आधार कार्ड दोनों ले जाकर अपने नज़दीक किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर या फिर ई मित्र पर ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं और हर माह पेंशन ले सकते हैं। उसके बाद में है विकलांग पेंशन योजना या फिर दिव्यांग पेंशन योजना। जो नागरिक दिव्यांग है वो अपना दिव्यांग प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनवाकर विकलांग पेंशन योजना का फायदा ले सकते हैं। इस पेंशन योजना में ऑनलाइन फॉर्म भरते समय जन आधार कार्ड, दिव्यांग प्रमाण पत्र, बैंक पासबुक और राशन कार्ड की जरूरत होती है। साथ ही दिव्यांग व्यक्ति का जन आधार कार्ड में विवरण सही भी होना चाहिए। साथ ही जो बुजुर्ग हैं जिनको पेंशन मिलती है वे अपनी पेंशन की राशि समय समय पर खाते से निकालते रहें। पेंशन धारक की मृत्यु हो जाने पर उसके खाते में जमा हुई राशि वापस सरकार में जमा करवानी पड़ती है। वो पैसा कोई दूसरा नहीं उठा सकता है। अगर, अगर कैसे भी करके किसी ने उठा लिया तो भविष्य में ब्याज सहित वापस जमा करवाना होता है। साथियों, किसी भी पेंशन योजना के लिए आप अपने नज़दीक किसी भी ई मित्र या फिर सीएससी सेंटर पर जाकर केवल पचास रुपए में ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता दें, पेंशन लेने वाले जितने भी महिला और पुरुष हैं उनको हर साल एक सत्यापन करवाना होता है, यानी कि पेंशन लेने वाला जीवित है, इसका एक जीवित प्रमाण पत्र बनता है। आपने नज़दीक किसी भी कॉमन सर्विस या फिर सीएससी सेंटर पर जाकर हर साल अपना जीवन प्रमाण पत्र बनवाएं या फिर पेंशन का वार्षिक सत्यापन करवाएं ताकि आपको हर महीने पेंशन मिलती रहे और आपकी पेंशन रुके नहीं। सरकारी योजनाओं का फायदा लेने के लिए आप अपने जन आधार कार्ड को समय समय पर अपडेट करवाते रहिए ताकि आपको सरकारी योजनाओं का फायदा मिल सके और ऑनलाइन फॉर्म आवेदन करते समय कोई दिक्कत ना हो। साथ ही पेंशन लेने वाले सदस्य अपने जन आधार कार्ड में अपनी सही आयु दर्ज करावें ताकि उनको पेंशन नियमानुसार बढ़ोतरी रहे। पेंशन योजना में पिचहत्तर साल से ऊपर वृद्ध को हजार रुपये, वहीं साठ साल से ऊपर विधवा को हजार रुपये, वहीं पिचहत्तर साल से ऊपर विधवा को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह पेंशन मिलती है। आज हम आपको जन आधार कार्ड से मिलने वाली ऐसी सरकारी योजनाओं के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका फायदा लेने के लिए हमारे समाज में बहुत सारे लोग मिल जाएंगे। अगली योजना है पालनहार योजना। इसका भी फायदा जन आधार कार्ड से मिलता है और केवल विधवा महिला या फिर नाता जाने वाली माँ और विकलांग महिला पुरुष के बच्चों को ही पालनहार योजना का फायदा दिया जाता है। पालनहार योजना में ऑनलाइन आवेदन किया जाता है। साथ ही आपके जन आधार कार्ड में विधवा महिला या फिर विकलांग महिला पुरुष या फिर नाता जाने वाली माँ का विवरण सही दर्ज होना चाहिए ताकि आपको पालनहार योजना का लाभ मिल सके। पालनहार योजना में कितना फायदा मिलता है, यानी कि बच्चों को कितने रुपए मिलते हैं, जीरो से पाँच साल तक को पाँच सौ रुपये हर माह मिलते हैं, वहीं छः से अठारह साल तक के बच्चों को हर महीने हजार रुपये मिलते हैं। साथ ही 18 साल के बाद में ये पालनहार योजना का लाभ बंद हो जाता है या फिर बारहवीं पास कर लेते हैं तो उसके बाद में बंद हो जाता है। पालनहार योजना में पढ़ाई करने वाले बच्चों को हर साल सत्यापन भी करवाना होता है ताकि उनको हर महीने रुपए मिलते रहें। आज हम आपको बताने वाले हैं कि जन आधार कार्ड से हमारे समाज को कौन कौन सी सरकारी योजनाओं का फायदा मिलता है। और अगली योजना है पीएम किसान योजना। राजस्थान में पीएम किसान सम्मान निधि योजना का फायदा भी जन आधार कार्ड से मिल सकता है। अगर आपके नाम से खेत की जमीन है तो आपको हर साल छः हज़ार रुपये मिल सकते हैं। छः हज़ार रुपये आपको तीन किस्तों में दो दो हज़ार रुपये मिलते हैं। इसके लिए पात्रता है किसी भी महिला या पुरुष के नाम से कहीं पर भी जमीन है तो वो अपने नज़दीक ई मित्र या फिर सीएससी पर आधार कार्ड जमीनी दस्तावेज ले जाकर ऑनलाइन आवेदन करवा सकता है और हर साल छह हजार रुपये ले सकता है। अगली योजना है खाद्य सुरक्षा योजना। राशन कार्ड सबका बना हुआ है, लेकिन आज भी हमारे समाज में ऐसे बहुत सारे राशन कार्डधारी परिवार हैं जिनका राशन कार्ड से कोई राशन नहीं मिलता है। तो ऐसे पात्र परिवार खाद्य सुरक्षा योजना में अपना राशन जुड़वा कर दो रुपये किलो वाली गेहूँ ले सकते हैं। अगर आप अपना राशन कार्ड को खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़वाना चाहते हैं और दो रुपए किलो वाली सरकारी गेहूं लेना चाहते हैं या फिर अन्नपूर्ण योजना के अंतर्गत फ्री में राशन लेना चाहते हैं तो आपको अपने राशन कार्ड को खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़वाना होगा। उसके बाद में ही आपको सरकारी राशन मिल सकता है। इसके लिए आवश्यक दस्तावेज है राशन कार्ड, आधार कार्ड, Jan Aadhar card, साथ ही खाद्य सुरक्षा योजना का भरा हुआ फॉर्म आपने नज़दीक किसी भी ई मित्र या फिर सीएससी सेंटर पर ले जाकर ऑनलाइन आवेदन खाद्य सुरक्षा योजना में करवा सकते हैं। अगली सरकारी योजना है किसान ऋण योजना। अगर आप एक किसान हैं और अपने नाम से कहीं पर भी जमीन है तो सोसाइटी से अल्पकालीन ऋण के लिए अपने नज़दीक किसी भी बैंक या फिर सोसाइटी में जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करते समय आधार कार्ड, जमाबंदी, बैंक पासबुक, मोबाइल नंबर की जरूरत होती है और आप अल्पकालीन ऋण ले सकते हैं। साथ ही अगर आपकी फसल खराब हो जाती है तो आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत अपनी फसल की बीमा करवाकर ऋण माफ भी करवा सकते हैं। अगली योजना है श्रमिक कार्ड की योजना। इसका भी फायदा जन आधार कार्ड से ही मिलता है। अगर आपका श्रमिक कार्ड बना हुआ है तो शुभ शक्ति योजना, छात्रवृत्ति योजना, प्रस्तुति सहायता योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और श्रमिक कार्ड से जुड़े हुए तेरह सरकारी योजनाओं का फायदा ले सकते हैं। अगली योजना है विवाह सहयोग योजना। इसका भी फायदा जन आधार कार्ड से मिलता है। विधवा महिला और बीपीएल महिला या फिर पुरुष अपने दो बेटी की शादी के लिए सहयोग योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस योजना में बीस हजार रुपये से लेकर पचास हजार रुपये तक मिलते हैं। वहीं कक्षा दस पास करने पर बीस हजार रुपये, वहीं कक्षा बारह पास करने पर तीस हजार रुपये, वहीं स्नातक पास करने पर पचास हजार रुपये कन्यादान योजना या फिर विवाह सहयोग योजना के अंतर्गत मिलता है। साथ ही अगर आपको विवाह सहयोग योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करवाना है तो अपने नज़दीक किसी भी ई मित्र या फिर सीएससी सेंटर पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। उसके बाद में बात करें तो अगली योजना है बालिका गार्गी पुरस्कार और स्कूटी योजना। इस योजना के अंतर्गत अच्छे अंक लेने वाली बालिकाओं को नगद पुरस्कार साथ ही फ्री में स्कूटी भी दी जाती है। और इस योजना का फायदा केवल पिचहत्तर परसेंट या फिर पिचहत्तर परसेंट से ज़्यादा अंक लाने वाली बालिकाओं को ही फायदा दिया जाता है। साथियों, अगर आपके घर परिवार में बच्चे पढ़ाई करते हैं तो उनका जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र आदि की जरूरत रहती है। इसलिए आप अपने बच्चों का जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र बनवा कर रखें ताकि जब भी जरूरत हो तो आपको ऐन वक्त पर इधर उधर न भागना पड़े। और इन तीनों दस्तावेजों को बनाने के लिए आपको Jan Aadhar card, Aadhaar card, offline भरा हुआ form, mobile number, ration card, voter list केवल मूल निवास प्रमाण पत्र बनाते समय देनी होती है और इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है। अगर आपके घर परिवार में बच्चे की उम्र 18 वर्ष पूर्ण हो गई है तो आप अपने स्कूल में जाकर बीएलओ के पास तय दस्तावेज जमा करवाकर मतदाता पहचान पत्र बनवा सकते हैं। इसके लिए जन्म प्रमाण पत्र, दसवीं की मार्कशीट लगा सकते हैं, मोबाइल नंबर, आधार कार्ड, फोटो के साथ में एक फॉर्म भरकर अपना वोटर आईडी कार्ड बनवा सकते हैं। अगली योजना है आवास योजना। मुख्यमंत्री आवास योजना या फिर प्रधानमंत्री आवास योजना में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार आवास योजना में आवेदन करके निःशुल्क आवास ले सकते हैं और इसका आवेदन आप अपने नजदीक किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर या फिर ई मित्र पर जाकर तय दस्तावेजों के साथ ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। अब हम आपको कुछ ऐसी योजना के बारे में बताने वाले हैं जो आम आदमी से जुड़ी वजह से जिसके पास एटीएम है वो अपने एटीएम से नियमित अंतराल में ट्रांजैक्शन करते रहें ताकि दुर्घटना बीमा का फायदा मिल सके। जिनके बैंक में खाता वे अपने बैंक खाते में प्रधानमंत्री दुर्घटना बीमा योजना में फॉर्म भरकर साल के बारह रुपये या फिर तीन सौ तीस रुपये जमा करवाकर एक अच्छा दुर्घटना बीमा भी ले सकते हैं। जिनके परिवार में बेटियां हैं जिनका जन्म 2012 या फिर इसके बाद में हुआ है तो वे बेटियों के लिए सुकन्या समृद्धि योजना में खाता खुलवा सकते हैं। इस खाते में कम से कम दो सौ पचास रुपये साल में जमा होते हैं और अधिकतम एक लाख पचास हजार रुपये जमा होते हैं। चौदह साल तक रुपए जमा करने होते हैं। इक्कीस साल बाद में लाखों रुपए मिलते हैं जो लड़की के काम आते हैं शादी और पढ़ाई के लिए। उसके बाद में अगली योजना म्यूचुअल फंड में अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो अपने नज़दीक किसी भी बैंक में एसआईपी यानी कि स्मॉल इन्वेस्टमेंट प्लान ले सकता है और इसकी जानकारी आप अपने बैंक में जाकर ले सकते हैं किस तरह से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया जाता है। अगर आप भी सरकारी योजना का फायदा लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन आवेदन करवाना होता है, उसके बाद में ही आपको सरकारी योजनाओं का फायदा मिलता है। अगर आप सरकारी योजनाओं में आवेदन नहीं करते हैं तो आपको कोई भी सरकारी योजना का फायदा नहीं मिलता है। अगर आपको जन आधार कार्ड बनवाना है तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी। अगर आपको जन आधार कार्ड डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों ये तो था आज का हमारा वीडियो। जन आधार कार्ड से हमारे समाज को ऐसी 20 सरकारी योजनाओं का फायदा मिल सकता है जो बहुत ही कम लोगों को पता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। जानकारी आपको कैसे लगे मैं कमेंट करके बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।